हलो फ्रेंड्स मैं हूं सी विराज सौगत हैं आप सभी लोगों का सुपार इंग्लिस क्लास चैनल में आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा फ्यूचर परफेक्ट टेंस के अफर्मेट्यू एकसरसाइज इसमें हमने टोटल बारा सेंटेंस कवर किये हुए हैं ये सभी सेंटेंस क्लास टेंथ की बुक ए न्यू स्टायल इंग्लिस ग्रामर से लिए गए हैं इसमें आज हमने आफर्मेट्यू की एक एकसरसाइज कंप्रीट करवाई है जिसमें टोटल बारा सेंटेंस हमने करवाई हैं इसमें हम एक इस्टेक्टर बताएंगे और इसमे बताएंगे कहां पर लगना है, cell have, और बर कि third form कर दियो किया जाएगा, और object लिखेंगे, तो I और V के साथ लगेगा cell have, और बागे सभी subject होंगे, उसमें लगेगा will have, तो इसमें पहला sentence बना कि देखते हैं, मैं अपना कारी पूरा कर लूँगा, तो यहां पहला लिखेंगे I, I means होता है मैं, तो इसमें लिखेंगे I, अब यहां पर लिखना पड़ेगा cell have, और finish मिन्स पूरा करना होता है, या समाप्ट करना, तो if I, N, I, S, H, E, D, finished लिखेंगे, समाप्ट हो गया, और my लिखेंगे, I के साथ अपना के लिए my का प्रेयोग करेंगे, work मिन्स कारी, स्टाप लगाएंगे sentence पहला complete हुआ next sentence लिखा है तुम 10 बज़े से पूर्व अपना पाठ याद कर चुकोगे तो यहाँ पर you लिखेंगे you means होता है तुम you का प्रियुक कर लिए you will hype लगाएंगे hype का प्रियुक करने के बाद याद करना की होती है learn z e d इसमें memorize लिख लेंगे third form है याद करना की और your lesson you के साथ अपना की हो जाएगी your lesson मिन्स होता है part l e w s o y lesson मिन्स part हो गया और 10 बज़े से पूर्व है तो यहाँ पर पूर्व की लिखेंगे before before मिन्स होता है पहले और 10 o clock 10 o clock c l o c full stop लगाएंगे sentence बन जाएगा next लिखा अगला sentence हम यह समाचार कल तक सुन चुकेंगे तो इसमें सबसे पहले लिखेंगे v b मिन्स होता है हम v का प्रियोपिया v के साथ cell have लगाएंगे have का use कर लिया अब यहाँ पर here मिन्स सुनना होता है इसमें यह third form लगाएंगे here हो जाएगा यह ची ए आर इडी here this news ती एच आई एस this या नी डाब्लू एस news और कल तक है तो तुमारो लिखेंगे by tomorrow मिन्स कल होता है टी ओ एम ओ डाबल आर ओ डाब्लू sentence complete हुआ अब next चौथा sentence लिखा है किसान अपने खेतों को जोद शुकेंगे तो यहाँ पर farmer मिन्स होता है किसान या फे आर येम ए आर येस farmers यहाँ पर किसान बहुत से हैं will have लगाएंगे will have will have लिखें के बाद यहाँ पर plow मिन्स होता है जोतना इसकी थर्ड काम हो जाएगी plows p-l-o-u-g-h-e-d plows और hedge field यहाँ पर किसान अपना खेत जोतरा है तो hedge लिखेंगे वो field मिन्स खेत होता है f-i-e-l-d-e-s fields मिन्स खेत next sentence लिखा है सिकारी हिरर को पकड़ चुकेगा तो यहाँ पर लिखेंगे hunter मिन्स सिकारी तो सिकारी के spelling लिखेंगे the hunter h-u-e-n-t-e-r hunter और bill लगाएंगे have लिखा जाएगा catch मिन्स पकड़ना होता है catch की लिखेंगे third form c-a-u-g-h-t catch और हिरन है तो dear means here next देखते है चाटा sentence तो यहाँ पर police को देख कर चोर भाग चुकेगा तो यहाँ पर सबसे पहले police की लिखी जाएगी तो यहाँ पर हो जाएगा the thief t-h-the thief t-h-i-e-f thief मिन्स चोर होगा और यहाँ पर आगे लिखेंगे will have will have और run away मिन्स भाग जाना होता है are you यहाँ run away a-w-a-y run अबे हो गया और police को देख कर तो देख कर है तो after लिखेंगे a-f-t-r after seeing s-w-e-i-n-g seeing the police p-o-l-i-c last minute full stop यह six sentence बन गए है और से बच्चे हैं वीडियो को complete देखेंगे पूरे कराये होई है अगला सादवा sentence लिखा है मेरा भाई स्टेशन पर आम खरीच चुगेगा तो यहाँ पर सच्चे पहले लिखेंगे मेरा भाई की my brother my brother b-r-o-t-h-e-r brother will लगाएंगे have will लगाने के बाद will have लिखती है अब यहाँ पर खरीदना की होती y what हो जाएगी b-o-u-g-h-t what खरीदना की होगी mango लिखेंगे y-a-n-g-o-mango आम हो गया और station पर है तो at the station s-t-a-t-i-o-n station next sentence लिखा है तुमारे निमंद लिखने से पूर्प घंटी बच चुके गी तो यहाँ पर शुरुआत में लिखेंगे the well the well means होता घंटी we develop well हो गया will have लिखेंगे इसमें helping बद will have सभी जगे यूज की जाएगे will have और rank ring means बजारा होता rank लिखेंगे rank before you you means तुम होगा लिखने से पूर्प तो बीफोर क्यों write w-r-i-t write your essay e-s-a-b-i-s-c pull stop next sentence लिखा है समय समाथ होने से पूर्प या पहले मैं सब प्रिष्णों को हल कर लूँगा तो इसमें सबसे पहले लिखा जाएगा I मतलब मैं will मैं परिष्णों को हल कर लूँगा तो I will have solve लिखेंगे third form इसमें लग जाएगी तो yes O, L, B, E, D solved all questions Q, U, E, S T, I, O, N, S questions हो गया before that time समाथ होने से पहले before that time और run यह इस ओबर लिखें यह फिर यहां पर हो जाएगा run run out full stop बन गया अगला देखते हैं दसरो संटेंस तुम्हारे मित्र सनबार तक कारिश रमाप कर लेंगे तो यहां पर हो जाएगा your friend तुम्हारे मित्र की your friend F, R, I, E, N, D yes लगाईए friends हो गया will have will have finish लिखेंगे F, I, N, I, S, H, E, D finished the work W, R, K, work और सनिवार तक है तो Y, S, T, E, S, A, T, E T, U, R, D, A वैस सनिवार तक next 11 sentence लिखा है बारिश के आरंब होने से पहले हम अपने घर पहुँच चुकेंगे तो इसमें सबसे पहले हम से starting होगी V V मिन्स होता है हम Will have लगाते है Will Have और रीच मिन्स पहुचना होता R, E, S, E, A, G, D, R, E, T तो यहां पर रायन लिखेंगे रायन स्टार्ट स्टार्ट बारिस को शुरुआत होने से पहले हम घर पहुंच चुके होंगे नेक्स लिखा जब तुम स्टेशन पहुंच होगे तब रेल गाड़ी जा चुकी होगी तो यहां पर इधर वाला पहले बनाते हैं भैन यो रीज दा स्टेशन स्टेशन कोमा लगाते हैं और तब रेल गाड़ी जा चुकी होगी तो यहां पर लिखेंगे दा ट्रेन ट्रेन विल आप लेफ्ट इस तरह से बारा संटेशन कॉम्प्लेट होगे आपने अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेट किलर के बटन को दबाका चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में और इस वीडियो को अपने क्लास के दोस्तों के साथ से अजरू कीजिएगा तब तक चलिए बाइवे कि अपने कीजिएी